हेलो दोस्तों, नमस्ते, आदाब, सत श्री अकाल। आपका दोस्त गौरव testbook supercoaching पे स्वागत करता है। तो दोस्तों हो जाइए तैयार, क्योंकि हम यहाँ पर करने जा रहे हैं जीके और जीएस पे वार, जहां पर हम लोग करेंगे दोस्तों वो सारे सवाल जो कि आपके प्रीवियस ईयर में पूछे गए थे आरआरबी ग्रुप डी और एनटीपीसी में। तो शुरुआत करने से पहले सभी लोगों को जो है भर भर के गुड मॉर्निंग, और एक बार जल्दी जल्दी से सभी लोग क्या करेंगे, सेशन को शेयर कर देंगे, जिससे सभी लोग यहाँ पे जुड़ सकें और हम इस सेशन को जो है स्टार्ट कर सकें। तो यस, गुड मॉर्निंग। तो चलिए इस सेशन की शुरुआत करते हैं और शुरुआत करेंगे हम लोग मोटिवेशनल कोट के साथ। और आज का मोटिवेशनल कोट आपके सामने ये रहा। दोस्तों, लाखों ठोकरों के बाद जो है मैं बाद भी संभलता रहूंगा, लाखों ठोकरों के बाद भी मैं सफल जो है यहाँ पे संभलता रहूंगा, गिरकर फिर से उठूंगा और मैं चलता रहूंगा। तो सीधी सी बात है दोस्तों, अगर आपको तैयारी करनी है लाइफ में कितनी भी हर्डल्स आए, प्रॉब्लम्स आए, बट आपको जो है दृढ़ निश्चय के साथ उसका जो है सामना करना पड़ेगा और यहाँ पे तभी आपको विजय प्राप्त होगी। Yes Simran good morning, Irshad good morning. और ये जो क्लास है दोस्तों आपकी चलने वाली है 10 बजे से लेके 11 बजे तक, जहां पर हम लोग करेंगे जीके जीएस के सवाल फॉर आरआरबी ग्रुप डी, ठीक है, आरआरबी ग्रुप डी, और जो है यहां पर हम लोग करने वाले हैं एनटीपीसी के लिए, ठीक है। तो चलिए सेशन की शुरुआत करते हैं और शुरुआत करेंगे मोटिवेशनल कोट के साथ, ठीक है। और फटाफट से एक बार यस टाइप कर दीजिए, जिससे मुझे ये पता चल जाए कि मेरी स्क्रीन और वॉइस एकदम क्लियर है। Yes Simran good morning, Satya good morning, Priya good morning. तो एक बार फटाफट से बता दीजिए कि मेरी स्क्रीन और वॉइस एकदम क्लियर है और हम लोग बढ़ेंगे पहले क्वेश्चन के साथ। यस रघु गुड मॉर्निंग। तो यस यस आ चुका है। तो पहला क्वेश्चन अब आपके सामने, लेकिन उससे पहले दोस्तों ये डेली क्लासेस होती हैं मंडे टू फ्राइडे, ठीक है। सैटरडे और संडे को आपकी जो है दोस्तों स्पेशल क्लास हो रही है, लेकिन मंडे टू फ्राइडे जो है सुबह सवा सात बजे आप मेरे साथ जुड़ सकते हो जीके जीएस और करंट अफेयर के लिए, ठीक है। रेलवे testbook railway पे गरिमा मैम के साथ आठ बजे, अमन सर के साथ नौ बजे, मनोज सर के साथ दस बजे, आबिद सर के साथ शाम को छह बजे, ललित सर के साथ शाम को सात बजे और गोपिका मैम के साथ रात को ग्यारह बजे आप लोग जुड़ सकते हैं इन क्लासेस में, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं पहले क्वेश्चन के साथ। पहला क्वेश्चन आपके सामने रहा, किसी वस्तु की स्थिर अवस्था या उसकी गति की अवस्था को विरोध करने की जो प्रवृत्ति डैश कहलाती है। The tendency of an object to resist its stationary state और its state of motion is called dash. क्या हम इसको बल कहते हैं, संवेग कहते हैं, गुरुत्वाकर्षण कहते हैं या फिर जड़त्व कहते हैं? क्या कहते हैं दोस्तों? Very good Irshad, very good Priya, बहुत ही बढ़िया अरिंदम, वेरी गुड। जिन्होंने कहा जड़त्व मतलब इनर्शिया, उनका करेक्ट आंसर हो जाएगा। देखिए जड़त्व का नियम कहता क्या है, अगर कोई वस्तु जो वस्तु जो है अगर दोस्तों स्थिर है तो वो स्थिर ही रहेगी, अगर किसी गति से चल रही है तो वो उसी गति से चलेगी, अगर किसी दिशा में चल रही तो वो उसी दिशा में चलेगी जब तक उस पर कोई बाहरी बल ना लग जाए। और इंग्लिश मीडियम वाले इसी को ये कहते हैं, if the object is in rest remain at rest, if object is in motion remain at motion, if body is moving in direction remain in same direction until and unless external force applied on it. इसी को हम लोग न्यूटन्स फर्स्ट लॉ भी कहते हैं। क्या कहते हैं? न्यूटन का पहला नियम, न्यूटन्स फर्स्ट लॉ भी कहा जाता है। और आपके एग्जाम में ये क्वेश्चन पूछा भी गया है कि न्यूटन फर्स्ट लॉ को कौन सा नियम कहा जाता है, तो इनर्शिया, ठीक है, लॉ ऑफ इनर्शिया या जड़त्व का नियम हिंदी में कहते हैं हम लोग इसको, ठीक है। न्यूटन प्रथम, न्यूटन का प्रथम नियम, ठीक है, न्यूटन का प्रथम नियम, ठीक है, ये ध्यान रखिए प्रथम। <clears throat> चलिए आगे बढ़े, आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन आपके सामने ये रहा, कह रहे दोस्तों निम्नलिखित में से कौन सा महिला प्रजनन तंत्र का एक हिस्सा नहीं है। देखिए हिस्सा नहीं है आपसे पूछा गया है प्रजनन का, ठीक है। Which of the following is not a part of the female reproductive system? अंडाशय, गर्भाशय, योनि या फिर शुक्रवाहिका। क्या होगा यहाँ पे करेक्ट आंसर? यहाँ पे कह रहे सर डी ऑप्शन होना चाहिए, कुछ लोग कह रहे सर ए ऑप्शन। तो देखिए दोस्तों अंडाशय ये तो फीमेल में मिलता ही है, यूट्रस भी फीमेल में रहता है, योनि भी, गर्भाशय और योनि दोनों फीमेल में रहेंगी। लेकिन जो है दोस्तों अगर मैं बात करूं शुक्रवाहिका जो होती है, वास डिफरेंस जो होता है ये किस पे होता है, ये मेल में होता है, ठीक है। किस में होता है, ये पुरुष में होता है। किस में होता है, तो ये पुरुष में होता है। तो करेक्ट आंसर यहाँ पर ऑप्शन नंबर फोर होना चाहिए, ठीक है। करेक्ट आंसर क्या होगा यहाँ पर, फोर होगा, ठीक है, शुक्रवाहिका। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला जो है सवाल, डैश कपास का अग्रणी उत्पादक है। Dash is the leading producer of the cotton. Gujarat, Paschim Bengal, Assam और उड़ीसा। क्या होगा करेक्ट आंसर सभी लोग बताइए। सबसे ज्यादा जो है कपास हमारे भारत में किस राज्य में देखने को मिलते हैं, वो आपसे क्वेश्चन पूछा गया है, फटाफट से बताइए। सिमरन ने कहा सर बी ऑप्शन पश्चिम बंगाल होना चाहिए, प्रिया कह रहे सर वन होना चाहिए, प्रतीक कह रहे सर डी। देखिए मैं आपको बता दूं प्रिया और रघु का करेक्ट आंसर है, इरशाद का करेक्ट आंसर है, ठीक है। जो लोग ए ऑप्शन कह रहे हैं, ठीक है, गुजरात, उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। गुजरात में आपको दोस्तों कॉटन सबसे ज्यादा होती है, ये याद रखिएगा, ठीक है। कपास हमारे भारत में तो गुजरात राज्य में सबसे ज्यादा होती है, ठीक है। पश्चिम बंगाल में दोस्तों राइस सबसे ज्यादा होती है, क्या होती है, राइस, मतलब चावल सबसे ज्यादा होता है, ये आपको ध्यान रखना है। असम में जो है दोस्तों जिंजर, क्या जिंजर सबसे ज्यादा होता है, जिंजर, ठीक है, अदरक सबसे ज्यादा होता है, ये आपको ध्यान रखना है। अगर हम उड़ीसा की बात करें तो आपको यहाँ पे बॉक्साइट मिलेगा, ठीक है, बॉक्साइट बहुत ज्यादा होता है, ये आपको ध्यान रखना है, या क्रोमाइट जो है वो सबसे ज्यादा होता है, ये आपको ध्यान रखना है। अगर हमसे पूछेंगे गेहूं सबसे ज्यादा कहां पर होता है, क्या गेहूं पूछ लिया जाए, मतलब वीट पूछ लिया जाए, तो वीट जो है ये पंजाब में होता है। कहां पे होता है, पंजाब में होता है। सोयाबीन, सोयाबीन सबसे ज्यादा कहां पर होता है अगर पूछ लिया जाए, क्या चीज, सोयाबीन, तो आप आंसर क्या करेंगे, सोयाबीन जो है ये मध्य प्रदेश में होता है। कहां पे, मध्य प्रदेश में सबसे ज्यादा होता है, ठीक है। अगले क्वेश्चन बढ़े, वेरी गुड प्रतीक, सिमरन, रघु, बहुत ही बढ़िया। अगला, अच्छा शुगर केन कहां पर होता है, तो यूपी में, ध्यान रखिएगा शुगर केन, है ना।
अगला क्वेश्चन कह रहा है निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है। ठीक है, आपको बताना है कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है। पहला स्टेटमेंट कह रहे हैं 114 तत्वों में से 22 अधातुएं हैं और अन्य अयस्क हैं। ठीक है, तो यहां पे दूसरा स्टेटमेंट कह रहा है प्रत्येक अयस्क एक खनिज है परंतु खनिज एक अयस्क नहीं है। Which of the following statement is true. ठीक है, out of 114 element 22 are non metal and other are ores, every ore is mineral but mineral is not an ore. ये बताइए कौन सा करेक्ट है। कह रहे दोस्तों ए और बी दोनों सही हैं, ए और बी दोनों गलत हैं और केवल ए सही है और केवल बी सही है। जल्दी से बताइए, एलिमिनेशन मेथड लगाइएगा दोस्तों, जल्दी हो जाए। क्या यहाँ पे कह रहे सर यहाँ पे सी ऑप्शन होना चाहिए, केवल ए सही है। सिमरन कह रहे सर केवल बी सही है। तो देखिए दोस्तों मैं आपको बता दूं, जो लोग कह रहे हैं केवल बी सही है उनका देखते हैं करेक्ट है या नहीं। देखिए दोस्तों सबसे पहले हम पहले स्टेटमेंट को देखते हैं। पहला स्टेटमेंट कह रहा है कि 114 तत्वों में से हम अगर बात करें मॉडर्न पीरियोडिक टेबल की, किसकी बात करें, मॉडर्न पीरियोडिक टेबल की, किसकी, मॉडर्न पीरियोडिक टेबल की, मतलब आधुनिक आवर्त सारणी, किसकी, आधुनिक आवर्त सारणी। ठीक है, तो इसमें जो है दोस्तों टोटल एलिमेंट कितने हैं, कुल एलिमेंट, टोटल एलिमेंट, तो आपको ध्यान रखना है टोटल जो है कुल एलिमेंट जो है वो 118 है। ठीक है, जबकि यहां पे क्या दे रहा है 114, तो ये तो वैसे भी गलत हो जाएगा। और 118 में से दोस्तों याद रखिएगा बानवे जो है, यहां पे अगर बात करें बानवे क्या है, मेटल है कि नॉन मेटल है, जल्दी से बताइए। यहाँ पे बानवे मेटल है या नॉन मेटल है, सभी लोग यहाँ पे कमेंट करके बताएंगे। ठीक है, उसके बाद 20 इसमें जो है क्या है, और उसके बाद जो है यहाँ पे बीस बानवे हो गया और छह जो है ये नॉन मेटलॉइड है। क्या है ये, ये नॉन मेटलॉइड है। आपको बताना है कितने मेटल है और कितने मेटलॉइड है। मैंने आपको काउंटिंग लिख दी है, टोटल काउंट करोगे 118 आ जाएगा। ठीक है, कह रहे सर बानवे मेटल होना चाहिए, ओके। बाकी लोग क्या कहते हैं बानवे मेटल होगा या फिर नॉन मेटल होगा, सभी लोग बताएंगे। <clears throat> बहुत ही बढ़िया। चलिए, जो लोग यहाँ पे कह रहे सर होना चाहिए बानवे मेटल मेटल, तो आपका यहाँ पर क्या हो जाएगा दोस्तों, यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, आगे बढ़े अगले क्वेश्चन पे। ठीक है, बानवे मेटल होते हैं, बीस नॉन मेटल होते हैं, बाकी जो बच्चे छह जो होते हैं वो नॉन मेटलॉइड होते हैं। ठीक है, ये सॉरी मेटलॉइड होते हैं, नॉन मेटलॉइड नहीं मेटलॉइड होते हैं। ठीक है, तो ये क्या हो गए, ये नॉन मेटल हो गए, ठीक है, ये मेटल हो गए और ये मेटलॉइड हो गए। तो ये काउंटिंग आपको याद रखनी है। तो हमारा स्टेटमेंट वन गलत हो गया, तो स्टेटमेंट केवल बी सही होगा, तो ऑप्शन नंबर फोर सही होना चाहिए, केवल बी सही होगा। ठीक है, अगले क्वेश्चन बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा। अगला सवाल कह रहा है गति के समीकरणों के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा गलत है। अब आपको बताना है इनमें से कौन सा गलत है। ठीक है, with respect to the equation of motion which of the following is incorrect. Incorrect आपको बताना है। Two A S is equal to U square minus V square, S is equal to U T plus half A T square, two A S is equal to V square minus U square और V is equal to U plus A T. कौन सा इनमें से गलत है?
सिमरन कह रहे सर ए गलत होना चाहिए, ओके। प्रतीक भी कह रहे शायद ए गलत होना चाहिए, बाकी लोग, प्रिया ने भी कह दिया ए गलत होगा। देखिए दोस्तों आपके पास तीन फॉर्मूले निकल कर आते हैं। एक आता है v is equal to u plus A T आता है, ठीक है। एक होता है v square is equal to u square plus two A S होता है। एक होता है s is equal to U T plus half A T square. क्या होता है? एक होता है s is equal to U T plus half A T square होता है। देखिए दोस्तों हम देखें तो s is equal to U T plus half A T square ये तो बिल्कुल सही है हमें, लेकिन सही नहीं बताना, हमें बताना कौन सा गलत है, है ना। यहां पे अगर हम देखें v equal to u plus A T भी सही है। अब देखिए दोस्तों इस फॉर्मूले को मैं क्या लिख सकता हूं, इस फॉर्मूले को लिख सकता हूं v square, u को यहां के ट्रांसफर कर दूंगा तो u square is equal to two S, ये लिख सकता हूं v square minus u square is equal to two S, और यही दोस्तों यहां पे ये दर्शा रहा है, तो मतलब ये तीनों सही हो गए। ये मैं नहीं लिख सकता, ठीक है, ये कभी नहीं लिख सकता। क्यों? क्योंकि अगर मैं u square को यहां पे रहने दूं और we square को यहां लेके आऊं तो ये नेगेटिव हो जाएगा, है ना, और यहां नेगेटिव ये दिया नहीं है, तो करेक्ट आंसर ये होगा, मतलब ये गलत फॉर्मूला दिया गया है, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए करेक्ट होगा। चले आगे। सर वन और थ्री सेम है, सेम कहां है दोस्तों, सेम है क्या वन और थ्री कहां सेम है? देखिए इसको आप क्या लिखोगे, इसको क्या लिखोगे, इसको मैं ये लिख सकता हूं v square is equal to u square, अब ये इधर जाएगा तो माइनस टू एस, ये लिखोगे ना, लेकिन ये तो होता ही नहीं फॉर्मूला, ये होता है फॉर्मूला। अगर मैं इस we square को यहां ले आऊं तो पॉजिटिव हो जाएगा, ये टू एस को ले जाऊं तो यहां माइनस हो जाएगा, है ना, माइनस हो जाएगा, तो ये तो माइनस होता ही नहीं है फॉर्मूले, माइनस में तो प्लस, हमें तो यहां प्लस चाहिए होता फॉर्मूले में, तो ये होगा, सही है, ठीक है, गलती मत करिएगा, ऐसी छोटी छोटी गलतियां हो जाती है एग्जाम में, ठीक है। चले आगे, अगले क्वेश्चन पढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा, ठीक है, ऑप्शन नंबर वन करेक्ट हो गया। अगला क्वेश्चन देखिए, वर्ष 2018 का वार्षिक जो है यूनियन बजट किस दिन पेश किया गया था? On which day the annual union budget for the year 2018 was presented? 28 February, 1 March, 1 February, 1 जनवरी। देखिए दोस्तों ये प्रीवियस ईयर का है इसलिए 2018 लिखा है, लेकिन इससे फर्क नहीं पड़ता दोस्तों कि चाहे <clears throat> यहां पे कह रहे सर 28 फरवरी होना चाहिए, तो दोस्तों मैं आपको बता दूं यहां पे करेक्ट आंसर जो है मुकेश जी कह रहे हैं करेक्ट आंसर, मुकेश जी का यहां पे करेक्ट आंसर होगा 1 फरवरी, ठीक है, 1 फरवरी। हर साल जो है दोस्तों हमारा यूनियन बजट जो आता है वो 1 फरवरी को आता है, ये आपको ध्यान रखना है। कब आता है? 1 फरवरी को। देखिए हमारे दोस्तों संविधान में कहीं पर भी बजट नहीं लिखा है। अगर आप सोचो कि हम अपने संविधान में बजट शब्द ढूंढ लें तो बजट शब्द कहीं नहीं मिलेगा। उसकी जगह पे क्या मिलता है? उसकी जगह पर मिलता है एनुअल फाइनेंशियल स्टेटमेंट। क्या लिखा रहता है? एनुअल फाइनेंशियल स्टेटमेंट लिखा रहता है, ये आपको ध्यान रखना है। और ये दोस्तों किस अनुच्छेद के अंतर्गत आता है? तो अनुच्छेद याद रखिएगा, आर्टिकल या अनुच्छेद हम कहेंगे आर्टिकल को, ये किस अनुच्छेद के अंतर्गत आएगा? 112। किसके अंदर आएगा? 112 के अंतर्गत आएगा, ठीक है। अच्छा, सबसे ज्यादा बार जो है बजट किसने किया है पेश? तो यहाँ पे मोरारजी देसाई जी ने। किसने? मोरारजी देसाई जी ने जो है सबसे ज्यादा बार पेश किया है बजट को, 10 बार पेश किया है।
अभी देखिए दोस्तों, इस बार का जो है दोस्तों इंटरिम बजट आया था, ठीक है, फुल बजट तो आया नहीं, इंटरिम बजट आया। और इंटरिम बजट जो है इस बार किसने पेश किया, तो निर्मला सीतारमन जी ने। किसने किया? निर्मला सीतारमन जी ने किया, ठीक है, सीतारमन जी ने किया, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। और इन्होंने कौन सी बार किया, ये छठवीं बार इन्होंने पेश किया है, ये ध्यान रखिएगा, ठीक है, छठवीं बार, ठीक है। चलिए अगले सवाल बढ़ते हैं। अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर ये रहा, भारत के संविधान के डैश में समान नागरिक संहिता के प्रावधानों का उल्लेख किया गया है। The provision of uniform civil code are mentioned in dash of the constitution of India. भाग 6, भाग 4, भाग 10 और भाग 3। क्या होगा यहाँ पे करेक्ट आंसर, सभी लोग बताइए। यहां पे सिमरन कह रहे सर भाग 4 होना चाहिए, ओके। बाकी लोग क्या कहेंगे, भाग 4 करेक्ट होगा या नहीं? रघु भी कह रहे हैं बी ऑप्शन करेक्ट होना चाहिए। प्रिया कह रहे हैं sir option number two correct होना चाहिए। तो यहां पर करेक्ट आंसर होगा भाग 2, है ना, भाग 2 मतलब यहां पे ऑप्शन नंबर 2, नॉट भाग 2, ऑप्शन नंबर 2, ठीक है, यहां पे ऑप्शन 2 करेक्ट होगा, भाग 4। देखिए दोस्तों, अगर हम बात करें यूनिफॉर्म सिविल कोड जो है, जिसको हम लोग शॉर्ट फॉर्म में यूसीसी कहते हैं, ये किस आर्टिकल के अंतर्गत आता है, तो आपसे पूछा जाएगा अनुच्छेद बताइए किस अनुच्छेद के अंतर्गत आता है, तो आप कहोगे ये अनुच्छेद जो है 44 के अंतर्गत आता है। किसके अंतर्गत आता है? 44, ठीक है, 44 के अंतर्गत। और ये 44 अनुच्छेद किसके अंतर्गत आता है? डीपीएसपी। डीपीएसपी क्या है? Directive principle of state policy. इसको हिंदी में हम लोग कहते हैं राज्य के राज्य के नीति निर्देश सिद्धांत। क्या कहते हैं? राज्य के नीति निर्देश सिद्धांत कहते हैं, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है, राज्य के नीति निर्देश सिद्धांत, ठीक है। <clears throat> और ये भाग 4 में रहता है नीति निर्देश के सिद्धांत, ठीक है। यस केजिया जी गुड मॉर्निंग, ठीक है। यस, डीपीएसपी आयरलैंड से ली गई है। क्या, कहां से ली गई है ये राज्य के नीति निर्देश? तो ये आयरलैंड से ली गई। कहां से? आयरलैंड से लिया गया है, ये आपको ध्यान रखना है, आयरलैंड से लिया गया है, ठीक है। और आयरलैंड ने स्पेन से लिया है, ठीक है। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा। देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा विभिन्न रूपों में मौजूद हो सकता है? Which of the following can exist in different form, ठीक है। क्या सिलिकॉन हो सकता है, पोटेशियम हो सकता है, कार्बन हो सकता है, या फिर मैग्नीशियम हो सकता है? क्या होगा यहां पे करेक्ट आंसर? कह रहे सर कार्बन होना चाहिए। आ, सिमरन अरिंदम कह रहे सर कार्बन होना चाहिए, ओके। बाकी लोग, केजिया ने भी कहा सर कार्बन, सनी बहुत बड़ी, जो लोग कार्बन कह रहे हैं उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। क्या होगा? <clears throat> कार्बन करेक्ट होगा। क्यों कार्बन के? क्योंकि एलोट्रॉप मौजूद होते हैं, आपको पता है कार्बन अलग अलग फॉर्म में देखने को मिलता है, ठीक है। जैसे कि दोस्तों आपको पता है डायमंड के फॉर्म में मिलेगा, किसके? डायमंड के फॉर्म में मिलता है, हीरा के फॉर्म में। दूसरा जो है ग्रेफाइट के फॉर्म में, किसके? ग्रेफाइट के फॉर्म में मिलता है। तीसरा जो है बकमिंस्टर फुलरेंस के फॉर्म में, किसके? बकमिंस्टर फुलरेंस के फॉर्म में मिलता है, ठीक है, ये ध्यान रखेंगे। <clears throat> <clears throat> चलिए आगे बढ़े, अगला क्वेश्चन। लेकिन उससे पहले दोस्तों जिन्होंने अभी तक लाइक और शेयर नहीं किया फटाफट से लाइक और शेयर भी करते हुए चलेंगे। यस खुशबू जी बिल्कुल सही है, करेक्ट आंसर है। आ, मुकेश बहुत बढ़िया, आगे बढ़े। अब देखिए दोस्तों यहां करें सम्राट अशोक ने जो है पत्थर के स्तंभों और पत्थर के तख्तों पर अपने डैश आदेश उत्कीर्ण करवाकर अपने राज्य प्रमुख स्थानों पर स्थापित किया ताकि लोग जो है तद अनुसार आचरण कर सके। ठीक है, Emperor Ashoka got his dash orders engraved on stone pillar and stone plinths and installed them at prominent places of his kingdom so that the people could behave accordingly. क्या ये दोस्तों 16 है, 14 है, 8 है या 10 है? क्या होगा यहाँ पे करेक्ट आंसर <clears throat> बताइए, जल्दी जल्दी से बताएंगे। यहाँ पे अभी तक करेक्ट आंसर नहीं आया है, लगता है कंफ्यूजन है, कोई बात नहीं। यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा दोस्तों 14। क्या हो जाएगा? 14 करेक्ट होगा, 16 नहीं होगा रघु जी। यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? 14 करेक्ट होगा। क्या होगा? 14 करेक्ट होगा। ठीक है, अब देखिए अशोक की बात कर रहे हैं, किसकी बात कर रहे हैं? सम्राट अशोक की बात कर रहे हैं। तो आपसे क्वेश्चन पहला ये बनेगा कि अशोक किसके पुत्र थे, ठीक है, ये क्वेश्चन बनेगा। तो ये बिंदुसार के पुत्र थे। किसके पुत्र थे? बिंदुसार के पुत्र थे, ये याद रखिएगा। किसके? बिंदुसार के पुत्र थे। ठीक है, अच्छा आपसे पूछा जाएगा अशोका के जो है दोस्तों <clears throat> इनका जो है दोस्तों पुत्र कौन था? इनका पुत्र, ठीक है, इनका पुत्र, इनका सन जो था वो कौन था? तो आप कहोगे इनका पुत्र महेंद्र था। कौन था? महेंद्र। ठीक है, कौन था? तो आप कहोगे महेंद्र। अगर पूछेंगे कि इनकी पुत्री कौन थी, डॉटर कौन थी, डॉटर, ठीक है, डॉटर मतलब पुत्री कौन थी, तो आप पुत्री कहोगे संघमित्रा। कौन थी? तो संघमित्रा थी। क्वेश्चन यहां पर यह बनता है कि दोस्तों ये राजा बनने से पहले कहां के गवर्नर थे, ये क्वेश्चन पूछा जाता है। राजा बनने से पहले कहां के ये गवर्नर थे, ठीक है, गवर्नर, ठीक है, राज्यपाल कहां के थे ये, तो आपको ध्यान रखना है। ये दोस्तों उज्जैन के, कहां के? उज्जैन और जो है तक्षशिला, कहां के? उज्जैन और तक्षशिला के थे, ये आपको ध्यान रखना है। ठीक है, उसके बाद आपसे पूछा जाएगा इनको राजा बनाया कब गया, तो दो सौ उनहत्तर ईसा पूर्व को, ठीक है, two nine two sixty nine जो है बिफोर क्राइस्ट में, ठीक है, ये दोस्तों राजा बनाए गए, क्राउन पहनाया गया इनको, ताज पहनाया गया। इन्होंने 261 बीसी में, ठीक है, 261 जो है बिफोर क्राइस्ट में एक युद्ध लड़ा था जिसका नाम है कलिंग युद्ध। क्या नाम है? कलिंग युद्ध। और कलिंग युद्ध जो है दोस्तों ये आपको याद रखना है 261 में लड़ा गया, यह आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है। ठीक है, चलिए आगे बढ़े अगले क्वेश्चन पे। अगला सवाल, वेरी गुड इरशाद, बहुत ही बढ़िया यहाँ पे केजिया, बहुत बढ़िया रघु। चलिए यहां पर बताइए किडनी की संरचनात्मक इकाई क्या है? The structural unit of kidney is, urine है, साइटोन है, कीटोन है और नेफ्रॉन है। क्या होगा करेक्ट आंसर सभी लोग बताइए जल्दी जल्दी से। और जिन्होंने अभी तक लाइक और शेयर नहीं किया एक बार फटाफट से लाइक और शेयर भी करते हुए चलेंगे। कह रहे सर होना चाहिए यहाँ पे नेफ्रॉन कह रहे हैं केजिया, आ, यहाँ पे ह्यूमन लोन कह रहे हैं सर नेफ्रॉन होना चाहिए, रघु, प्रिया, सन्नी, बहुत ही बढ़िया। जो लोग कह रहे हैं करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर फोर यहाँ पे हो जाएगा, ध्यान रखिएगा। देखिए किडनी की अगर मैं बात करता हूं तो आपसे पूछा जाएगा कि किडनी जो है दोस्तों किस शेप की होती है, तो ये दोस्तों बीन शेप की होती है। कैसी होती है? तो ये बीन शेप की होती है। कैसी? बीन शेप की होती है। इसका आकार जो है ये बीन की तरह होता है, इसलिए इसको बीन शेप कहा जाता है, ठीक है। एक क्वेश्चन आपसे ये पूछा जाता है कि बताइए किडनी जो है एक किडनी में कितने नेफ्रॉन, तो आप कहोगे एक मिलियन नेफ्रॉन। कितने नेफ्रॉन? एक मिलियन नेफ्रॉन। एक किडनी में एक मिलियन, तो दूसरी किडनी में कितने नेफ्रॉन होंगे? सभी लोग कमेंट करके बताइए जल्दी जल्दी से। एक में एक मिलियन, दूसरे में कितने नेफ्रॉन होंगे, ये आपको बताना है, जल्दी से बताइए। यहाँ पे very good Kezia, very good Simran, एक मिलियन ही होंगे, ऑब्वियस सी बात है, एक किडनी है तो एक मिलियन, तो दूसरे में भी एक मिलियन ही होंगे ना, सीधी सी बात है। टोटल अगर आपसे पूछा जाएगा तो टोटल दो मिलियन नेफ्रॉन होते हैं दोनों किडनी के मिला के। किडनी कितने होते हैं? दो होते हैं। टर्म एंड कंडीशन अप्लाई होता है, ठीक है। क्यों टर्म एंड कंडीशन? मान लीजिए किसी ने दोस्तों बेच बेच के दोस्तों किडनी आईफोन ली होगी तो वो बात अलग है, तब यहाँ पे दोस्तों एक ही किडनी हो जाएगा, ये ध्यान रखिएगा, ठीक है। कितना हो जाएगा? तब एक ही किडनी हो जाएगा, है ना। अच्छा, किडनी का जो अध्ययन होता है ना, किडनी का अध्ययन, किडनी का स्टडी हम लोग बोल दीजिए या हिंदी में कहिए अध्ययन, ठीक है। अध्ययन को हम लोग क्या कहते हैं? नेफ्रोलॉजी कहते हैं। क्या कहते हैं? नेफ्रोलॉजी कहते हैं। क्या कहते हैं? नेफ्रोलॉजी, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा, नेफ्रोलॉजी कहते हैं। अब देखिए एक क्वेश्चन ये पूछा जाता है किडनी का काम होता क्या है? किडनी का काम होता है ब्लड को प्यूरिफाई करना, ठीक है। क्या करना? ब्लड का प्यूरिफिकेशन। तो ब्लड को प्यूरिफाई करने का काम करता है किडनी, ठीक है। अगले क्वेश्चन बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा, निम्नलिखित में से कौन सा जीव जो है कशेरुकी नहीं है? नहीं है। देखिए दोस्तों यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, which of the following organism is not a vertebrate. अब देखिए कशेरुकी नहीं है मतलब क्या होता है? केचुआ नहीं है, छिपकली नहीं है, मछली नहीं है या मेढक नहीं है, कौन सा नहीं है? कशेरुकी का मतलब ये है दोस्तों कि जिसका बैकबोन ना हो, जिसका इंटरनल सिस्टम मतलब बोन ना हो, इंटरनल बोन ना हो, उसको हम कहते हैं कि दोस्तों वो कशेरुकी नहीं है, ठीक है। <clears throat> वेरी गुड, यहाँ पे करेक्ट आंसर सिमरन का है, प्रिया का करेक्ट आंसर है, ऑप्शन नंबर वन होना चाहिए, ठीक है। वेरी गुड आनंद कुमार, यहाँ पे करेक्ट आंसर भाई अर्थवॉर्म होगा। केचुआ की दोस्तों कोई हड्डी थोड़ी होती है, कोई इसमें बैकबोन थोड़ी होता है। वर्टिब्रेट मतलब होता है दोस्तों कि कॉर्डेट, आप इसको कॉर्डेट भी कह सकते हो, कॉर्डेट कह सकते हो, ठीक है, कॉर्डेट, ठीक है, जिसमें दोस्तों क्या होगी, हड्डियां होंगी, क्या होंगी, हड्डियां होंगी, या आपको ध्यान रखना हड्डियां होंगी, ठीक है, या फिर बैकबोन होगा, क्या होगा, बैकबोन होगा, ऑब्वियसली बात है बैकबोन भी तो हड्डी ही है, है ना, तो बैकबोन अगर जिसमें नहीं है तो वो दोस्तों नॉट अ वर्टिब्रेट, तो केचुआ यहाँ पे नॉट अ वर्टिब्रेट, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा, अर्थवॉर्म, ठीक है। आगे चलिए, आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पे। अगला सवाल, देखिए यहाँ पे बाह्यतम कोश में उपस्थित इलेक्ट्रॉन्स की संख्या को डैश कहा जाता है। The number of electrons present in the outermost shell is called. क्या इसको हम संयोजक परमाणु कहते हैं, संयोजक इलेक्ट्रॉन कहते हैं, या संयोजक प्रोटॉन, या संयोजक क्रमांक, क्या कहते हैं हम लोग इसको? जो आउटर मोस्ट में जितने नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन होते हैं उसको हम लोग कहते क्या है? उसको हम लोग कहते हैं वैलेंस इलेक्ट्रॉन, है ना। क्या कहते हैं? Valence electron. Option number B correct होगा, ठीक है। अब मान लीजिए कोई एटम है, ठीक है, ये एटम है, ठीक है, <clears throat> इसमें दोस्तों शेल है, ठीक है, ये आउटर मोस्ट सेल है, ठीक है। यहां पर मान लीजिए अंदर दोस्तों दो इलेक्ट्रॉन है, ठीक है, इसमें मान लेते हैं ये इलेक्ट्रॉन है, और यहां पे बाहर में जो है दोस्तों तीन इलेक्ट्रॉन है। तो हमारा वैलेंसी कितनी हो गई? हमारी वैलेंसी हो जाएगी तीन, क्योंकि आउटर मोस्ट में कितने इलेक्ट्रॉन है? तीन इलेक्ट्रॉन है, तो वैलेंसी जो है तीन, वैलेंस इलेक्ट्रॉन कितने हैं, सॉरी वैलेंस इलेक्ट्रॉन कितने हैं, तीन हो जाएंगे, ठीक है। अगला क्वेश्चन आपके लिए ये रहा। यहां पे सवाल क्या पूछ रहे हैं, भारतीय संविधान का कौन सा भाग राज्यों को बच्चों, महिलाओं, अनुसूचित जातियों और अनुसूचित जनजातियों के लिए विशेष प्रावधान बनाने का अधिकार देता है? Which part of the Indian constitution empowers the state to make special provision for children, women, schedule caste and schedule tribe? क्या ये भाग तीन होगा, भाग एक होगा, भाग पांच होगा और भाग जो है छह होगा? क्या होगा यहाँ पे करेक्ट आंसर? सभी लोग बताइए करेक्ट आंसर यहाँ पे क्या हो जाएगा फटाफट से। <clears throat> कह सर होना चाहिए भाग एक होना चाहिए। दोस्तों करेक्ट आंसर यहाँ पे क्या हो जाएगा? करेक्ट आंसर होगा मतलब भाग तीन, ठीक है, ऑप्शन नंबर वन, ठीक है, भाग तीन। क्यों भाग तीन में क्या दिया गया है? फंडामेंटल राइट दिया गया है। क्या दिया गया है? फंडामेंटल राइट दिया गया है, है ना, फंडामेंटल राइट, ठीक है, मतलब मौलिक अधिकार आपको दिए गए हैं, इसके अंदर मौलिक अधिकार दिए गए हैं। और मैं आपको बताना चाहूंगा कि जो है भाग तीन को ही मैग्ना कार्टा कहा जाता है। क्या कहा जाता है? मैग्ना कार्टा। कई बार एग्जाम में पूछा जाता है कि किस भाग को मैग्ना कार्टा कहते हैं, तो मैग्ना कार्टा कहा जाता है किसको? तो वो कहा जाता है भाग तीन को, ठीक है, ये याद रखिएगा। भाग एक में दोस्तों यूनियन टेरिटरी दी गई है, राइट, और भाग पांच में जो है दोस्तों ये संघ दिया गया है, और भाग छह में राज्य। भाग पांच में जो है संघ, संघ मतलब यूनियन के बारे में दिया गया है भाग पांच में, और भाग छह में जो है राज्य के बारे में दिया गया है, ठीक है, स्टेट के बारे में दिया गया है, ये याद रखिएगा, ठीक है। चलिए आगे बात करें, अगले सवाल बढ़ते हैं। अगला सवाल आपके लिए, देखिए सूर्य में सौर ऊर्जा के उत्पादन के समय निम्न में से कौन सी अभिक्रिया संपन्न होती है? Which of the following reaction take place during the production of the solar energy in the sun? क्या ये नाभिकीय विखंडन होता है, अपघटन होता है, नाभिकीय संगलन होता है, या फिर दहन होता है? Nuclear fission, decomposition, nuclear fusion और कंबशन, क्या होता है?
यहाँ पे वेरी गुड अरिंदम, केजिया, विष्णु, प्रिया, सनी, बहुत ही बढ़िया। करेक्ट आंसर यहाँ पे क्या हो जाएगा? करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका नाभिकीय संलयन होता है, मतलब न्यूक्लियर फ्यूजन होता है। इसमें क्या होता है? न्यूक्लियर फ्यूजन, ये ध्यान रखिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन आपके लिए। <clears throat> जब कैल्शियम ऑक्साइड पानी के साथ अभिक्रिया करता है तो डैश का निर्माण कर उत्पाद कर में रूप में होता है। When calcium oxide react with the water dash is formed as the product. तांबा, कैल्शियम या फिर कास्टिक चूना या फिर कैल्शियम ऑक्साइड। क्या होता है फॉर्म दोस्तों जब कैल्शियम ऑक्साइड जो है पानी के साथ अभिक्रिया करता है? सभी लोग बताइए यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा। चलिए, जो लोग यहाँ पर कह रहे सर होना चाहिए ऑप्शन नंबर सी उनका करेक्ट होगा, स्लेक्ड लाइम यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा, ये आपको ध्यान रखना है। क्या हो जाएगा? स्लेक्ड लाइम, ठीक है, इसको हम लोग कास्टिक चूना कहते हैं, ध्यान रखिएगा, ठीक है। कैसे दोस्तों? देखिए कैल्शियम ऑक्साइड जो है ये रिएक्ट कर रहा है पानी के साथ, ये क्या हो गया? कैल्शियम ऑक्साइड, हमसे यही तो कह रहे हैं क्वेश्चन में कि कैल्शियम ऑक्साइड जो है किसके साथ रिएक्शन कर रहा है? वाटर के साथ रिएक्शन कर रहा है, तो ये कैल्शियम हाइड्रोक्साइड बनाता है। क्या बनाता है ये? ये कैल्शियम हाइड्रोक्साइड बनाता है, इसी को हम लोग बुझा चूना भी कहते हैं, हाइड्रोक्साइड, ठीक है। इसी को हम लोग स्लेक्ड लाइम, स्लेक्ड लाइम कहते हैं। क्या कहते हैं? स्लेक्ड लाइम कहते हैं, ठीक है। तो हमने इसलिए स्लेक्ड लाइम यहाँ पे टिक लगाया है, ठीक है। आगे बढ़े, चलिए अगले क्वेश्चन बढ़ते हैं। अगला सवाल आपके लिए यहाँ पे कह रहे हैं दोस्तों एक विद्युत बल्ब है जिसमें फिलामेंट में पांच मिनट के लिए 0.5 एम्पियर की विद्युत धारा प्रवाहित होती है, उस तार में से प्रवाहित होने वाला विद्युत आवेश कितना होगा? मतलब आपको चार्ज बताना है कितना होगा, ठीक है। An electric current of 0.5 ampere flows through the filament on an electric bulb for 5 minutes. What is will be the electric charge flowing through the that wire? मतलब आवेश का पता करना है। सिंपल सा दोस्तों क्वेश्चन है ये। 400 कुलम होगा, 200 कुलम, 240 और 150। एक एक डाउट क्लियर करते हुए चलेंगे, कोई दिक्कत कोई परेशानी अगर हो तो जरूर बताते चलिएगा, कोई दिक्कत वाली बात यहां पर नहीं है। बताइए क्या होगा इसका आंसर। अभी तक यहाँ पे किसी का नहीं आया है, लगता है दोस्तों न्यूमेरिकल में थोड़ा सा हाथ टाइट है। 150 मुकेश कह रहे हैं, ओके। चलिए देखते हैं। देखिए दोस्तों हमें क्या क्या दिया है सबसे पहले ये देख लेते हैं। हमें समय दिया गया है, टाइम दिया गया है, कितना दिया गया है? पांच मिनट, ठीक है, पांच मिनट दिया गया है। अगर मैं इसको सेकंड में लिखता हूं तो ये 300 सेकंड हो जाएगा, राइट, 300 सेकंड हो जाएगा। हमें दोस्तों करंट दे रहा है, करंट दिया हुआ है, करंट मतलब होता है आई, क्या होता है? आई दिया है, ठीक है। आई कितना दिया है? 0.5 एम्पियर, ठीक है। मतलब हमें विद्युत धारा दी गई है और समय दिया गया है, ठीक है। और हमसे बोल क्या रहे हैं निकालने को, हमसे निकालने को बोल रहे हैं आवेश। आवेश का मतलब क्या है? चार्ज निकालने को ये बोल रहे हैं। चार्ज को हम लोग क्यू से दिखाते हैं, धारा को आई से दिखाते हैं, समय को टी से दिखाते हैं, है ना। तो हमारे सामने एक दोस्तों फॉर्मूला निकल कर आता है जो होता है I is equal to Q by T, ठीक है। आई क्या है? करंट है, ठीक है, I current है, Q क्या है? आवेश है, और T क्या है? टाइम है, ठीक है।
तो हम यहाँ पे 0.5 एम्पियर लिख देंगे। क्यू हमें निकालना है, टी की जगह हम क्या लिखेंगे, 300 सेकंड लिखेंगे, ठीक है। क्या लिखेंगे, 300 सेकंड, ठीक है। 300 का मल्टीप्लाई कर देंगे तो Q यहां पर आ जाएगा, 0.5 साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो ये पॉइंट से ये कैंसिल हो जाएगा, तो फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन, वन फिफ्टी कूलम आ रहा है क्या, जिसका 150 कूलम आ रहा होगा उनका करेक्ट आंसर हो जाएगा, बाकी का गलत हो जाएगा। केजिया बिल्कुल सही, इरशाद बहुत बढ़िया। तो छोटे छोटे से फॉर्मूले के बेसिस पे जो है क्वेश्चन आते हैं, देखते हैं ये करेक्ट है कि नहीं। तो जी हाँ, 150 कूलम जो है करेक्ट आंसर हो जाएगा। बहुत ही बढ़िया, बल्ले बल्ले कर दिया आप लोगों ने। विष्णु जी ने तो बिल्कुल बल्ले बल्ले, अमित जी भी बल्ले बल्ले कर दिए, बहुत बढ़िया। आगे बढ़ते हैं फिर अगले क्वेश्चन पे, बहुत बढ़िया। अगला सवाल क्या कह रहा है, अगला सवाल, ये क्वेश्चन शायद अच्छे से आया नहीं है, यहाँ पे कुछ कैंसिल वैंसिल हो गया है, चलिए कोई बात नहीं, नेक्स्ट क्वेश्चन पढ़ते हैं। अच्छा, निम्नलिखित में से कौन सी ऊर्जा सदैव धनात्मक होती है? Which of the following energy is always positive? क्या ये स्थैतिक ऊर्जा होती है, काइनेटिक ऊर्जा होती है, या सॉरी गतिज ऊर्जा होती है, या स्थितिज ऊर्जा, या फिर गुरुत्वाकर्षण ऊर्जा? कौन सी ऐसी ऊर्जा है जो है हमेशा पॉजिटिव होती है, हमेशा धनात्मक होती है? ये आपको बताना है। करेक्ट आंसर क्या होगा, सभी लोग बताइए। यहां पे देखिए दोस्तों, यहां पे कह रहे सर होना चाहिए, बहुत ही बढ़िया, काइनेटिक एनर्जी हमेशा पॉजिटिव होगी। देखिए दोस्तों स्टैटिक एनर्जी, ठीक है, ये तो दोस्तों जीरो ही रहेगी, स्टैटिक है तो उस पर कुछ है ही नहीं है तो ये तो जीरो रहेगा, ठीक है। देखिए अब यहां पर आता है गुरुत्वाकर्षण बल, जी जो है, देखिए दोस्तों अगर पृथ्वी से ऊपर जाओ तो भी जी कम होता है, नीचे जाओ तो भी जी कम होता है, है ना, और जी दोस्तों ग्रेविटी के अपोजिट में जाओ तो नेगेटिव हो जाता है, है ना। लेकिन जो है दोस्तों गतिज ऊर्जा जो है ये हाफ एम वी स्क्वायर होता है, फॉर्मूला इसका क्या होता है, हाफ एम वी स्क्वायर, तो ये हमेशा पॉजिटिव होगा। जबकि स्थितिज ऊर्जा जो होती है एम जी एच होता है, जब जी आपका निगेटिव हो सकता है तो पूरा का पूरा जो है स्थितिज ऊर्जा भी निगेटिव हो जाएगा, मतलब पोटेंशियल एनर्जी भी निगेटिव हो सकता है, ठीक है। लेकिन ये हमेशा धनात्मक रहेगी, गतिज ऊर्जा हमेशा पॉजिटिव रहेगी, ठीक है। आगे बात करें, चलिए अगला सवाल आपके लिए ये रहा, तो गतिज ऊर्जा यहाँ पे करेक्ट होगा। अगला सवाल क्या कह रहा है, इलेक्ट्रॉनिक विन्यास के संबंध में निम्न में से कौन से बिंदु जो है सही है? आपको बताना है कौन सा सही है, ठीक है। पहला कह रहा है यह किसी परमाणु के कोशों में इलेक्ट्रॉनों का व्यवस्थापन है, या उप जो है उपकोशों में इलेक्ट्रॉनों का व्यवस्थापन है, या किसी परमाणु के कक्षों में इलेक्ट्रॉनों का व्यवस्थापन है। Which of the following is correct regarding the electronic configuration? It is the arrangement of electrons in cell of an atom, it is the arrangement of the electron in the subshell, it is the arrangement of the electron in the orbital and atom. A B C तीनों सही है, केवल बी और सी सही है, केवल ए सही है, केवल ए और बी सही है। क्या होगा करेक्ट आंसर सभी लोग बताइए, सोच समझ के आंसर करिएगा। इस तरीके के क्वेश्चन आपके ग्रुप डी में पूछ लिए गए हैं, ठीक है। सभी बताइए करेक्ट आंसर।
केजिया कह रहे हैं सर सभी सही आंसर होगा, अरिंदम भी कह रहे हैं, अमित भी कह रहे हैं, विष्णु जी भी कह रहे हैं, बोल रहे हैं सर ऑल ऑप्शन मिल गया, सरकारी ऑप्शन, इसको कौन ही छोड़ने वाला है। तो जो लोग ऑल कह रहे हैं उनका करेक्ट आंसर होगा, ठीक है, all is the correct answer. ये सारे के सारे स्टेटमेंट जो है करेक्ट है, ठीक है। अगला क्वेश्चन, ऑक्सीजन के संबंध में हैलोजन समूह की अधिकतम संयोजकता डैश है। The maximum valency of the halogen group with respect to the oxygen is 10, 7, 8 और 2। कितनी है फटाफट से बताइए। 7 कह रहे हैं, ओके, बाकी लोग क्या कहते हैं? <clears throat> Very good, very good Simran, युमिलून, अमित, जो लोग साथ साथ कह रहे हैं उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। देखिए दोस्तों, अगर मैं हेलोजन की बात करता हूं, हेलोजन कौन से ग्रुप को कहा जाता है? तो सत्रहवें ग्रुप, ठीक है, मतलब जो सत्रहवां समूह है उसको हम लोग क्या कहते हैं? उसको हम लोग कहते हैं हेलोजन। क्या कहते हैं? हेलोजन। और मैंने आपको दोस्तों इसकी ट्रिक बताई थी याद करने की, इसमें कौन कौन से एलिमेंट आते हैं, तो सिंपली आपको याद रखना है। क्या हम मैंने ट्रिक बताई थी? फिर कल बाहर आई आंटी, फिर कल बाहर आई आंटी, है ना, ये ऐसे याद कर सकते हो, है ना। कैसे याद किया आपने? फिर कल बाहर आई, एफ से क्या हो जाएगा? फिर से फ्लोरीन, क्या हो जाएगा? फ्लोरीन, ठीक है। कल से क्लोरीन, क्या? क्लोरीन। बाहर से ब्रोमीन, क्या? ब्रोमीन, ठीक है। आई से आयोडीन, आयोडीन, ठीक है। एटी से एस्टेटीन, ठीक है, एस्टेटीन। <clears throat> ये सारे हेलोजन हैं, ठीक है, सत्रहवें ग्रुप में है, इनके आउटर मोस्ट में कितने रहेंगे? 7 इलेक्ट्रॉन रहेंगे, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। चलिए अगला जो है सवाल आपकी स्क्रीन पर ये रहा। यहाँ पे कह रहे हैं विभवांतर की एक एसआई इकाई क्या है? What is the SI unit of potential difference? Potential difference की यूनिट पूछी है। एम्पियर, कूलम या फिर वोल्ट या फिर ओम, क्या होगा करेक्ट आंसर? यहां पे कह रहे सर होना चाहिए 3 ऑप्शन होना चाहिए, वोल्ट वोल्ट वोल्ट। तो जो लोग वोल्ट कह रहे हैं उनका यहां पर करेक्ट आंसर हो क्या होगा? वोल्ट। देखिए एम्पियर किसकी यूनिट होती है? तो ये तो दोस्तों धारा की यूनिट होती है, विद्युत धारा की, ठीक है। किसकी? विद्युत धारा की, मतलब करंट की होती है, ठीक है, इलेक्ट्रिक करंट की। कूलम किसकी होती है? तो आप कहोगे आवेश की होती है। किसकी होती है? आवेश की होती है। आवेश मतलब चार्ज की यूनिट है। किसकी यूनिट है? चार्ज की। ओम किसकी यूनिट होती है? तो ये प्रतिरोध की यूनिट होती है। किसकी? प्रतिरोध की। प्रतिरोध क्या है? रेजिस्टेंस है। क्या है? रेजिस्टेंस, ठीक है। तो ये आपको ध्यान रखना है, रेजिस्टेंस की यूनिट होती है ओम, ठीक है। अगले क्वेश्चन बढ़े, चलिए अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर ये रहा। अगला सवाल क्या कह रहा है? अगला सवाल कह रहा है मेंडलीफ की जो आवर्त सारणी में तत्वों को किस क्रम में व्यवस्थित किया गया था, ठीक है। In what order were the element arrange in the Mendeleev periodic table? परमाणु द्रव्यमानों के बढ़ते क्रम में, परमाणु द्रव्यमानों के घटते क्रम में, परमाणु क्रमांकों के बढ़ते क्रम में या परमाणु क्रमांकों के घटते क्रम में। क्या होगा करेक्ट आंसर सभी लोग बताइए। कह रहे sir increasing order of their atomic number. Simran ji Mendeleev periodic table पूछ रही है, हम गलती तो नहीं कर रहे हैं? जल्दी से बताइए।
कहीं गलती तो नहीं कर रहे हैं? देखिए दोस्तों यहां पे करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? करेक्ट होगा A option, increasing order of their atomic masses, क्योंकि मेंडलीव पीरियोडिक टेबल की बात कर रहा है, मॉडर्न पीरियोडिक टेबल की थोड़ी बात कर रहा है। मॉडर्न पीरियोडिक टेबल की बात करता तो जो लोग बी ऑप्शन कह रहे थे उनका करेक्ट आंसर हो जाता, है ना, तब कोई दिक्कत नहीं आती। लेकिन हमसे तो पूछ रहा था मेंडलीव पीरियोडिक टेबल। अब देखिए मेंडलीव को कहा जाता है father of periodic table, father of periodic table, गलती मत करिएगा, फादर ऑफ पीरियोडिक टेबल कहता है, मतलब जनक कहा जाता है आधुनिक आवर्त सारणी का। किसका? आधुनिक आवर्त सारणी का, आधुनिक आवर्त सारणी का कहा जाता है, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। किसको? मेंडलीव को कहा जाता है। और मेंडलीव की पीरियोडिक टेबल में तिरसठ एलिमेंट थे। कितने एलिमेंट थे? तिरसठ एलिमेंट थे, सिक्सटी थ्री एलिमेंट थे, ये भी याद रखिएगा, पूछा जा सकता है, ठीक है। और अगर father of modern periodic table कहेगा तो आप कहोगे यहाँ पे हेनरी मोस्ले। सर आज मैराथन है क्या, बता दो प्लीज सर। प्रतीक जी आज मैराथन नहीं है, आज तो सिर्फ 10 से 11 बजे ही तक क्लास है, ठीक है। ये मैराथन आपका जब रहेगा तो मैं आपको इन्फॉर्म कर दूंगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है। चले आगे, चलिए अब यहां पे देखिए दोस्तों क्या कह रहे हैं, अंडे को अंडाशय से गर्भाशय तक किसके द्वारा ले जाया जाता है? The egg is carried from the ovary to the uterus by dash. क्या ये हम लोग डिंबवाही नालिका के थ्रू, या फिर मूत्रवाहिनी के थ्रू, शुक्रवाहिका के थ्रू, या फिर गर्भाशय जो है ग्रीवा के थ्रू, किसके थ्रू बताइए? कह रहे सर फैलोपियन ट्यूब होना चाहिए, बाकी लोग क्या कहेंगे यहाँ फैलोपियन ट्यूब करेक्ट होगा या फिर नहीं होगा? चलिए जो लोग फैलोपियन ट्यूब फैलोपियन ट्यूब कह रहे हैं उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्या हो जाएगा यहाँ पे? फैलोपियन ट्यूब, उसको हम लोग कहते हैं डिंबवाही नालिका, ठीक है। देखिए दोस्तों आपको यहाँ पे कुछ इस प्रकार से देखने को मिलेगा, यह है दोस्तों ओवरी, ठीक है, ठीक है, ये दोस्तों रहता है फैलोपियन ट्यूब, ये रहता है फैलोपियन ट्यूब, क्या रहता है? फैलोपियन ट्यूब। और फैलोपियन ट्यूब में ही दोस्तों आपको याद रखना है जाइगोट का फॉर्मेशन होता है। किसका फॉर्मेशन होता है? जाइगोट का। किसका होता है? जाइगोट का फॉर्मेशन होता है। जाइगोट कब होता है दोस्तों? जब गैमीट मिलते हैं, मतलब जब दोस्तों यहाँ पे ओवम और स्पर्म मिलेंगे तब बनेगा क्या दोस्तों, ठीक है। सर एनटीपीसी के पेड बैच कब आ, आने वाला है? सौविक जी बहुत जल्दी आने वाला है, जैसे ही आएगा आपको डेफिनेटली इन्फॉर्म कर दिया जाएगा। अभी तो सारी फ्री ऑफ कॉस्ट आपको यूट्यूब पर मिल रही हैं। एएलपी की क्लासेस आपकी डिमांड पर शुरू कर दी गई हैं पेड क्लासेस पे, बहुत जल्दी एनटीपीसी और ग्रुप डी भी आपका आ जाएगा, ठीक है। चलिए अब यहाँ पे हम बात करते हैं किसी वस्तु का जड़त्व मापने के लिए इकाई निम्न में से क्या है। Which of the following is the unit measurement of the inertia. Inertia को मापने की यूनिट क्या है? द्रव्यमान, घनत्व, तापमान और आयतन। क्या होगा यहाँ पे करेक्ट आंसर सभी लोग बताइए। यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या होगा सभी लोग बताएंगे। <clears throat> किसकी जरूरत पड़ती है दोस्तों इनर्शिया को मापने के लिए?
मास मास मास, तो बहुत बढ़िया, मास। देखिए दोस्तों अगर आपसे मोमेंटम पूछ लेता, मोमेंटम, ठीक है, मोमेंटम होता है मास इनटू वेलोसिटी और चेंज इन मोमेंटम होता है इंपल्स, ठीक है, ये भी आपको ध्यान रखना है, ये पूछ लिया जाता है। और इनर्शिया पता करने के लिए दोस्तों मास का पता होना जरूरी है, तभी आप कर पाएंगे, ठीक है। इसको mass of inertia, inertia of mass भी कहते हैं, ठीक है। भारतीय मुक्केबाजी चैंपियन मैरी कॉम, मैरी कॉम किस राज्य से संबंधित है? इंडियन बॉक्सर जो है मैरी कॉम, ये किस स्टेट से बिलोंग करती हैं, ये आपको बताना है। मिजोरम से, असम से, मणिपुर से या फिर मेघालय से, किस राज्य से बिलोंग करती हैं, जल्दी से बताइए मैरी कॉम। <clears throat> जल्दी से बताएंगे। मणिपुर, मणिपुर कह रहे हैं, तो जो लोग मणिपुर कह रहे हैं उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। चले आगे, बहुत ही बढ़िया, करेक्ट आंसर यहाँ पे क्या हो जाएगा? करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर थ्री, मणिपुर, ठीक है। अब देखिए इनको जो है पद्म विभूषण से भी सम्मानित किया गया है, पद्म भूषण से भी और पद्मश्री से भी सम्मानित किया गया है। पद्मश्री इनको 2006 में मिला था, पद्म भूषण इनको 2013 में मिला था और पद्म विभूषण 2020 में मिला था। और ध्यानचंद अवार्ड से भी ये सम्मानित की गई हैं। किस अवार्ड से? ध्यानचंद अवार्ड से भी, ठीक है, ध्यान रखिएगा, ध्यानचंद पुरस्कार से भी ये सम्मानित की गई हैं। और ये पुरस्कार इनको कब मिला था? तो 2009 में, ठीक है, तो ध्यान रखिएगा 2009 में, ठीक है। आगे बात करते हैं, और ये मणिपुर राज्य से बिलोंग करती हैं मैरी कॉम, ठीक है। अगला क्वेश्चन यहां आप कह रहे हैं निम्नलिखित में से किसे अप्रैल 2017 में आयोजित चौसठवें राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार में कुंज देवम फिल्म के लिए, देखिए दोस्तों ये प्रीवियस ईयर का है करंट अफेयर, तो इसको अभी लेफ्ट करते हैं, ठीक है, इसको याद करने की जरूरत नहीं है आपको। आ, हाँ जी, एक विलयन, देखिए एक विलयन में पानी की जो है 320 ग्राम मात्रा में सामान्य नमक की मात्रा 46 ग्राम है। द्रव्यमान प्रतिशत द्वारा द्रव्यमान के संदर्भ में विलयन की सांद्रता की जो है गणना कीजिए। अच्छा क्वेश्चन है, ये ध्यान रखिएगा, ठीक है। हाँ ये सब प्रीवियस ईयर है, यस ग्रुप डी और जो है दोस्तों एनटीपीसी का प्रीवियस ईयर है, और मैं इसलिए लेकर आया हूं ना कि आपको एक आइडिया लग जाए कि किस प्रकार के क्वेश्चन आपके रेलवे में पूछे जाते हैं, ठीक है। कुछ क्वेश्चन दोस्तों एक्स्ट्रा भी है, ऐसा नहीं कि सारे प्रीवियस हैं, but most of the previous है। The amount of common salt in 320 gram of water in a solution is 46 gram. Calculate the concentration of the solution in the terms of the mass by mass percentage. 12.55, 11.36, 12.36 और 12.57। क्या होगा करेक्ट आंसर सभी लोग बताइए। यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या हो जाए, कितना परसेंटेज होगा सभी लोग बताएंगे। <clears throat> कुछ भी नहीं करना है, बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन दिया गया है, फटाफट से मुझे बताएं करेक्ट आंसर क्या होगा।
कोई चीज टफ है इसमें? देखिए दोस्तों सबसे पहले इन्होंने कहा क्या है, कहा कह रहे हैं calculate the concentration of the solution, concentration of solution बताना है, right, of mass by mass percentage. तो हमें देखिए सॉल्ट कितना दिया था, सॉल्ट हमें दिया है 46 ग्राम, यही दिया है ना, 46 ग्राम दिया गया है, कितने, 320 ग्राम वाटर में, 320 ग्राम वाटर में। तो टोटल अगर हम बात करें तो तीन हो गया, हमारा सॉल्यूशन कितना हो गया, छाछठ हो गया सॉल्यूशन। हमें निकालना क्या है, हमारा जो दोस्तों सॉल्यूशन जला हुआ था पहले उसका परसेंटेज बताना है। तो 46 था, 46 बटे हमारा सॉल्यूशन कितना तीन सौ छाछठ है, डिवाइड कर दीजिए, आपका आंसर आ जाएगा क्या, जल्दी जल्दी से बताइए, इंटू हंड्रेड जरूर कर लीजिएगा क्योंकि आपको परसेंटेज में बताना है, ठीक है, परसेंटेज में बताना है तो इंटू हंड्रेड, ठीक है। फिर से मैं आपको बता दूं, the amount of common salt, इन्होंने बताया कि कॉमन सॉल्ट कितना है 320 ग्राम ऑफ वाटर में कितना है 46 ग्राम है। ध्यान सुनिएगा, the amount of common salt in 320 gram of water in a solution is 46 gram, मतलब हमारे पास सॉल्ट जो है 46 ग्राम है, हमारा वाटर जो है वो 320 ग्राम है। Calculate the concentration of the solution in the terms of mass by mass, मतलब जो सॉल्ट का वहां पे कंसंट्रेशन है उसको हमारे सॉल्यूशन में कितना परसेंटेज बनेगा वो आपको बताना था। तो सॉल्ट हमारा 46 है, हमने सॉल्यूशन पता लगा लिया, सॉल्यूशन हमारा तीन सौ छियासठ हो जाएगा ना, 46 ग्राम सॉल्ट है और 320 ग्राम वाटर, तो 346 हमारा सॉल्यूशन हो जाएगा। तो इस सॉल्यूशन में हमारा कंसंट्रेशन कितना है, परसेंटेज बताना था, तो इंटू हंड्रेड कर देंगे तो आ जाएगा आपका आंसर। तो आंसर क्या आ जाएगा आपका बारह दशमलव पांच सात। यहाँ पे कई लोग आंसर कर रहे हैं, very good Simran, very good Vishnu, very good Mukesh, बहुत ही बढ़िया। चलिए रघु बहुत ही बढ़िया। अगले क्वेश्चन पढ़ते हैं। अगला सवाल आपके सामने ये रहा, कह रहे हैं दोस्तों आवर्त सारणी के समूह में सभी तत्वों के डैश समान होते हैं। All the elements in the group of the periodic table have the same dash. क्या होता है सेम? परमाणु क्रमांक होता है, परमाणु द्रव्यमान होता है, संयोजी इलेक्ट्रॉन की संख्या या न्यूट्रॉनों की संख्या। क्या दोस्तों समान होती है? अगर आप किसी समूह को देखते हो, किसी ग्रुप को चेक करते हो तो आपको क्या कॉमन देखने को मिलता है वो आपको पूछा गया है। <clears throat> यहां पे करेक्ट आंसर शुभम कुमार जी का है, आनंद कुमार जी का है, अरिंदम का करेक्ट है, रघु का करेक्ट है, मुकेश, अमित नीलकंठ, सौविक, बहुत ही बढ़िया। करेक्ट आंसर भैया आपका ऑप्शन नंबर हो जाएगा थ्री। संयोजन मतलब नंबर ऑफ वैलेंस इलेक्ट्रॉन, मतलब जो आउटर मोस्ट में इलेक्ट्रॉन होंगे उनकी संख्या हमेशा सेम होगी। फॉर एग्जाम्पल जो पहले ग्रुप में होगा तो उसके आउटर मोस्ट में दोस्तों एक इलेक्ट्रॉन होगा, जो दोस्तों सत्रहवें ग्रुप में होगा उसके आउटर मोस्ट में सात इलेक्ट्रॉन होंगे, और वो भी एक नहीं, सभी जो उस ग्रुप में एलिमेंट है सभी में नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन जो है वो सेम होंगे, ये ध्यान रखिएगा। चाहे आप फ्लोरीन की बात करो, क्लोरीन की बात करो, ब्रोमीन की, आयोडीन की, सब में सात इलेक्ट्रॉन होंगे, तो ये आपको ध्यान रखना, वैलेंस इलेक्ट्रॉन आपको सेम देखने को मिलता है, ठीक है।
आगे बात करते हैं। देखिए अल्कोहल, अल्कोहल को नीले रंग का बनाने के लिए उसमें रंगों को मिलाया जाता है ताकि इसे आसानी से पहचाना जा सके। इस अल्कोहल को डैश अल्कोहल कहा जाता है। दोस्तों ये एक अल्कोहल की बात कर रहा है, ठीक है। Colour are added to alcohol to make it blue so that it can be easily recognise. This alcohol is called dash alcohol. क्या हम इसको परिपक्व कहते हैं, गैर जहरीली कहते हैं, जहरीला कहते हैं या प्राकृतिक कहते हैं? कैसा होगा ये अल्कोहल? यहां पे सी कह रहे हैं, ओके, बाकी लोग क्या कहेंगे यहां पे करेक्ट आंसर? चलिए जो लोग यहाँ पे सी कह रहे हैं, वेरी गुड इरशाद, प्रतीक, उसके बाद दो ही लोगों ने करेक्ट आंसर दिया है, ठीक है। करेक्ट आंसर यहाँ पे क्या हो जाएगा? करेक्ट आंसर होगा आपका जहरीला, ठीक है, विकृत मतलब पॉइजनस, ठीक है, ध्यान रखिएगा, जिससे पॉइजनस अल्कोहल का पता लगाया जा सके, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन, कौन सा देश अंतरराष्ट्रीय हॉकी फेडरेशन के छियालीसवें सम्मेलन की मेजबानी करेगा? ये प्रीवियस ईयर है, ध्यान रखिएगा, ठीक है। Which country will host the 46th Congress of the International Hockey Federation? England, Bharat, Australia और फ्रांस। किसने होस्ट किया था ये आपको बताना है, सभी लोग बताइए। यहां पे कह रहे सर, जल्दी से बताइए आंसर क्या होगा यहाँ पे। ऑप्शन नंबर टू भारत कह रहे हैं प्रतीक, मुकेश भी कह रहे हैं, विष्णु जी कह रहे हैं इंडिया, सिमरन कह रहे हैं सर ए। नहीं नहीं दोस्तों, जो लोग बी कह रहे हैं ना इंडिया, भारत, वो उनका करेक्ट होगा। भारत ने इसकी मेजबानी की थी, आपको ध्यान रखना है, ठीक है, याद रखना है। अगर आपसे पूछा जाए कि हॉकी, देखिए हॉकी का जादूगर किसे कहा जाता है? हॉकी का जादूगर ध्यानचंद जी को कहते हैं, मेजर ध्यानचंद जी को हमारे भारत में हॉकी का जादूगर कहा जाता है। हॉकी में हम लोगों ने ओलंपिक में, किसमें? ओलंपिक में जो है गोल्ड मेडल जीते हैं, ठीक है, किसमें? ओलंपिक में हम लोगों ने गोल्ड मेडल, स्वर्ण पदक जीते हैं। और स्वर्ण पदक कितनी बार जीते हैं ये अगर आपसे पूछा जाए तो आठ बार, एट टाइम्स, ठीक है, एट टाइम्स जीता है। हॉकी में कितने प्लेयर होते हैं, कितने खिलाड़ी होते हैं, अगर ये पूछा जाएगा तो खिलाड़ी की संख्या जो होती है वो ग्यारह होती है, ठीक है, ये आपको याद रखना है। चले आगे, चलिए अगले क्वेश्चन पढ़ते हैं। अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर ये रहा। यहां पे कह रहे हैं मनुष्यों के पाचन तंत्र में उत्सर्जित अम्ल कौन सा होता है? Which acid is secreted in the human digestive system? क्या वो सल्फ्यूरिक अम्ल होता है, नाइट्रिक अम्ल होता है, या फिर एंटासिड होता है, या फिर हाइड्रोक्लोरिक अम्ल होता है? कौन सा अम्ल होता है? शुभम ने कहा सर फोर होना चाहिए, अरिंदम कह रहे सर फोर होना चाहिए, ओके। तो जो लोग फोर फोर कह रहे हैं उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। Very good Souvik, very good Amit, बहुत ही बढ़िया। हाइड्रोक्लोरिक एसिड, देखिए दोस्तों हमारा जो स्टोमक होता है, क्या स्टोमक, ठीक है, स्टोमक में पाया जाता है HCl। HCl को हम लोग कहते हैं हाइड्रोक्लोरिक एसिड। क्या कहते हैं? Hydrochloric acid. अब देखिए सवाल ये उठता है सर हमारे पेट में हाइड्रोक्लोरिक एसिड की जरूरत पड़ी क्यों? भैया अम्ल है ये तो हमारे पेट को जला देगा, लेकिन हमारा पेट तो जल नहीं रहा है, क्योंकि दोस्तों हमारे पेट में एक लाइनिंग होती है जिसको हम कहते हैं म्यूकस लाइनिंग। क्या कहते हैं? Mucus lining. उस म्यूकस लाइनिंग की वजह से हमारा पेट जो है जलता नहीं है, ठीक है। हाइड्रोक्लोरिक एसिड का जो हमारे पेट में पीएच मान है उसका 1.5 से लेके 1.8 है, ये ध्यान रखिएगा। हाइड्रोक्लोरिक इसलिए होता है दोस्तों, मान लीजिए कोई भी आपने खाद्य पदार्थ खाया, जैसे मान लीजिए खाना खाया, उसमें बैक्टीरिया वगैरह अगर होंगे तो वो बैक्टीरिया को खत्म करेगा ये, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा, बैक्टीरिया को खत्म करेगा, ये आपको याद रखना है, ठीक है। तो हाइड्रोक्लोरिक एसिड यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। और पेट में किसका पाचन होता है? तो प्रोटीन का पाचन होता है। किसका पाचन होता है? तो आपको ध्यान रखना है प्रोटीन का पाचन होता है, ठीक है, प्रोटीन का। चलिए अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा। दोस्तों नीचे दिए गए कथनों में से गलत कथन का चयन कीजिए। Choose the wrong statement from the statements given below, ठीक है, रॉन्ग स्टेटमेंट आपको बताना है। द्वितीय समूह में मौजूद तत्व क्षारीय धातुएं कहलाते हैं। अठारहवें अथवा शून्य समूह में जो है स्थित गैसें निष्क्रिय होती है। पहले और दूसरे समूह के तत्व जो है एस ब्लॉक के तत्व कहलाते हैं और सत्रहवें समूह में जो है मौजूद तत्व क्षारीय धातु कहलाते हैं। क्या होगा करेक्ट आंसर सभी लोग बताइए, इनमें से कौन सा गलत कथन है ये आपसे पूछा गया है, गलत कथन बताना है। चलिए बताइए दोस्तों कौन सा गलत कथन है। यहाँ पे जो लोग कह रहे हैं सर ऑप्शन नंबर होना चाहिए फोर फोर, उनका बिल्कुल करेक्ट होगा। खुशबू का करेक्ट है, अमित का करेक्ट है, सिमरन का करेक्ट है, क्योंकि देखिए दोस्तों सात यहाँ पे जो फोर्थ स्टेटमेंट है क्या कह रहा है, elements present in the group 17 are called alkaline metal. जबकि दोस्तों अल्कलाइन मेटल कौन सा होता है, फर्स्ट ग्रुप होता है। फर्स्ट जो पहला समूह होता है ना उसको हम लोग कहते हैं अल्कलाइन मेटल। क्या कहते हैं? अल्कलाइन मेटल कहते हैं ना, अल, अल्कलाइन अर्थ मेटल। देखिए अल्कली मेटल पहला ग्रुप है, सेकंड जो है दोस्तों अल, ये पहला अल्कली मेटल हो गया। सेकंड ग्रुप क्या हो जाएगा, सेकंड ग्रुप हो जाएगा alkaline earth metal, alkaline earth metal, ठीक है, alkaline earth metal second group हो जाएगा, ठीक है, ध्यान रखिएगा। और जो हमारा सत्रहवां जो ग्रुप होता है उसको हम हेलोजन कहते हैं, राइट। तो ये स्टेटमेंट यहां पर गलत हो जाता है, बाकी स्टेटमेंट जो है दोस्तों सही है और हमें गलत वाला ही बताना था, तो गलत वाला यही स्टेटमेंट है, तो यही सही आंसर होगा, ठीक है। नहीं नहीं दोस्तों, पहला अल्कली मेटल है, पहला अल्कली मेटल है, दूसरा अल्कलाइन अर्थ मेटल है, ठीक है। तो ए ऑप्शन क्यों होगा, ए ए ऑप्शन सिमरन जी देखिए पहला अल्कली है, यहाँ पे द्वितीय समूह मौजूद क्षारीय धातु कहलाते हैं, अल्कलाइन मेटल कहलाते हैं, तो वही तो मैं कह रहा हूं, दूसरा अल्कलाइन मेटल कहलाता है, पहला अल्कली मेटल कहलाता है, ठीक है। और हमसे रॉन्ग पूछा है तो रॉन्ग यहां पर दोस्तों ये है, ठीक है, कि सत्रहवां वाला जो है दोस्तों वो क्या है दोस्तों, हेलोजन है, ना कि अल्कलाइन मेटल है, ठीक है। आगे बात करते हैं, अगला क्वेश्चन आपके लिए ये रहा। <clears throat> चलिए आगे, <clears throat> ठीक है, उस प्राणी को क्या कहते हैं जिसे दोस्तों, जिसके द्वारा गर्भाशय में कॉपर टी रखी जाती है, ठीक है। What is the method called, ठीक है, यहाँ पे आपको प्रणाली बताना है, नॉट प्राणी, इस प्रणाली, ठीक है, प्रणाली यहाँ पे कौन सा है, मेथड कौन सा है जिसके through copper T is placed in the uterus. संभोग, गर्भनिरोध या गर्भधारणा या फिर निषेचन, क्या बोलते हैं? इंटरकोर्स, कंट्रासेप्शन, प्रेगनेंसी और फर्टिलाइजेशन, क्या कहेंगे हम इसको? Very good Arindam, very good Simran, very good. Pregnancy कह रहे हैं कई लोग, तो यहाँ पे करेक्ट आंसर दोस्तों क्या होगा? कंट्रासेप्शन कहते हैं ना दोस्तों, कंट्रासेप्शन है ये, गर्भ निरोध है, ठीक है। कंट्रासेप्टिव जैसे पिल्स आती हैं, ठीक है, कंट्रासेप्शन जैसे दोस्तों यहाँ पर ये मेथड है, ठीक है, कॉपर टी कंट्रासेप्शन मेथड दोस्तों बहुत सारे होते हैं, ठीक है, ध्यान रखिएगा। सर एक मैराथन में पीवाईक्यू सॉल्व करवा दीजिए प्लीज। ठीक है सौविक जी, बिल्कुल डेफिनेटली मैं करवा दूंगा। अभी दोस्तों मैं आज आपके लिए करवा रहा हूं, मैं आपके लिए बहुत जल्दी दोस्तों साइंस वाला जो है मैराथन, मतलब डेढ़ घंटे की क्लास लेकर आ जाऊंगा, जहां पे सिर्फ साइंस के क्वेश्चन एएलपी में, एएलपी और टेक्नीशियन में जो पूछे गए थे सिर्फ साइंस साइंस के क्वेश्चन, उसको मैं आपको करवा दूंगा, जिससे आपको एक आइडिया लग जाएगा किस प्रकार के क्वेश्चन आते हैं आपके एग्जाम में, ठीक है। तो जिससे आप साइंस पर ज्यादा फोकस करके, क्योंकि साइंस के क्वेश्चन ज्यादा पूछे जाते हैं। चलिए, किस मुगल शासक ने दिन ए इलाही की शुरुआत की थी? Which Mughal ruler started Din e Ilahi? Shahjahan, Akbar, Humayun और औरंगजेब। किसने शुरुआत की थी भाई दिन ए इलाही की? फटाफट बताइए, <clears throat> जल्दी से बताइए। अकबर कह रहे हैं सौविक, सिमरन भी कह रहे हैं सर आ, होना चाहिए अकबर, अमित भी कह रहे हैं B option, Anand Kumar. Correct answer यहाँ पे क्या हो जाएगा दोस्तों? करेक्ट आंसर अकबर हो जाएगा, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा। अकबर की अगर मैं बात करता हूं, किसकी? अकबर, तो आपसे सवाल पूछा जाएगा अकबर कि, किसका पुत्र था, तो आप कहोगे हुमायूं का पुत्र था। किसका पुत्र था? तो हुमायूं का पुत्र था, ठीक है। अकबर का जन्म कब हुआ था? तो 1542 में हुआ था, ठीक है। इसका जन्म कब हुआ था? तो 1542 में हुआ था। इसको राजा कब बनाया गया था? राजा कब बनाया गया था या ताज कब पहनाया गया था? तो ये पहनाया गया था 1556 में, ठीक है। इसी ने दोस्तों जो है अकबर नहीं, दीन इलाही की शुरुआत की थी, इसी ने इबादत खाना, इबादत खाना जो है इसने खुलवाया था, इबादत खाना, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। इसी ने बुलंद दरवाजा बनवाया था, क्या बनवाया था? बुलंद दरवाजा बनवाया था। और इसी ने जो है दोस्तों फतेहपुर सिकरी का निर्माण किया था। जो फतेहपुर सिकरी शहर है, फतेहपुर सिकरी, वो इसी ने ही बनवाया था, ये भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है। <clears throat> अकबर के दरबार में नौ रत्न थे, ठीक है। चले आगे। और इसका जो है दोस्तों आप लोगों से पूछा जाता है कि अकबर का मकबरा, मकबरा जो है ये कहाँ पे पाया जाता है? तो सिकंदरा में, ठीक है। सिकंदराबाद नहीं दोस्तों, सिकंदरा, सिकंदरा कहाँ पर है? आगरा के पास है, ठीक है।
चलिए अगला क्वेश्चन आपके लिए ये रहा। यहाँ पे क्या कह रहे हैं, भारतीय नौसेना के वर्तमान प्रवक्ता कौन है? दोस्तों ये पुराना है, ये याद रखिएगा। Who is the present spokesperson of the Indian Navy? Captain D K Verma, captain D K Sharma, captain D यहाँ पे कैप्टन के डी वर्मा और कैप्टन के डी शर्मा। देखिए दोस्तों कंफ्यूजन करने के लिए कुछ नहीं किया, D K Verma, D K Sharma, K D Verma, K D Sharma, बस कंफ्यूजन क्रिएट करने के लिए। बी ऑप्शन, बी ऑप्शन कह रहे हैं करेक्ट आंसर। उस समय दोस्तों कौन थे? तो उस समय बी ऑप्शन कैप्टन डी के जो है शर्मा जी थे, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा। आगे बढ़ते हैं अगले सवाल पे। अगला सवाल है, निम्नलिखित में से कौन सा गुरुत्वाकर्षण का जो है उदाहरण नहीं है? देखिए नहीं है, यहाँ पे लिखा है नहीं है। Which of the following is not an example of the gravity? क्या ये ग्रहों के जो है परिमंडलों का उनसे जो है अलग होने से रोकने में सहायक है, या यह कृष्ण जो है विवर मतलब ब्लैक होल के घूर्णन में सहायक है, तारों को आपस में जोड़ जोड़े रखता है, चांद का जो है उसकी कक्षा में स्थित होना। क्या होगा? आ, सर रेलवे के लिए कितने मंथ का करंट अफेयर पढ़ना पड़ता है तो टू रिमेन सेफ? देखिए सौविक जी, यहाँ पे अगर मैं बात करूँ किसी भी एग्जाम की आप तैयारी कर रहे हो ना, तो मोस्टली ट्वेल्व मंथ का करंट अफेयर होना चाहिए, है ना। मान लीजिए दोस्तों ट्वेल्व मंथ के लिए आपके पास, मतलब अभी तो अब आपके पास भरपूर समय है, तो आप बारह महीने का करंट अफेयर जरूर करें, it will help, definitely it will help in your exams. But अगर आपको लगता है कि भाई जब किसी एग्जाम के लिए समय नहीं है तो उस समय दोस्तों छह से सात महीने का करके ही जाना चाहिए, छह से सात महीने। और जिस जिस महीने में एग्जाम होता है, फॉर एग्जाम्पल आपका मान लीजिए अभी दोस्तों मार्च, फॉर एग्जाम्पल मैं ले, ले ले रहा हूं कि मार्च में आपका एग्जाम है मान लीजिए, तो फरवरी 2024 करने की जरूरत नहीं है, मतलब एक महीना जो उसके पहले वाला है जिसमें एग्जाम हो रहा है उसके एक महीने पहले वाला करने की जरूरत नहीं है, उसके पहले के बारह महीने के कर लो, वहां से हो जाएगा, ठीक है। यहां से फिर क्या हो जाएगा, वो कवर हो जाता है। मान लीजिए फिर तो आपको क्या करना पड़ेगा, जनवरी जनवरी 2023 से लेकर जनवरी 2024 तक का कर लीजिए। <clears throat> सर 2023 का सीए का पूरा पीडीएफ इंग्लिश में दीजिए। सिमरन जी डेफिनेटली मैं ग्रुप में देने वाला हूं, अगर आप ग्रुप में नहीं जुड़े हुए हो तो जुड़ जाइए at the rate Gaurav sir testbook में, वहां पर मैं जो है दोस्तों आप लोगों को एक साल का करंट अफेयर का पीडीएफ देने वाला हूं नेक्स्ट संडे तक मोस्ट प्रोबेबली। तो आप लोग कॉमेंट करके बताइएगा अगर आपको जरूरत है इस टाइप की पीडीएफ की, तो डेफिनेटली हम लोग यहाँ पर लेकर आ जाएंगे, ठीक है। चलिए आगे बढ़े अगले क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन, और दोस्तों जिन्होंने अभी तक लाइक और शेयर नहीं किया फटाफट से लाइक और शेयर करते चलेंगे। यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा यह कृष्ण विवर ब्लैक होल के घूर्णन में सहायक है, ठीक है, ये याद रखिएगा। <clears throat> चलिए यहाँ पे क्वेश्चन क्या पूरा है, सवाल निम्नलिखित में से किस समूह का संबंधित है? Algae belongs to which of the following group? क्या ये टेरिडोफाइटा को बिलोंग करते हैं, थैलोफाइटा को, आवर्ती बीजी को, या फिर ब्रायोफाइटा को, किसको बिलोंग करते हैं? मैं दोनों लैंग्वेज में आपको दे दूंगा, डोंट वरी, इंग्लिश और हिंदी दोनों में दे दूंगा, सो that कि हिंदी मीडियम वाले भी उसको पढ़ सकें और इंग्लिश मीडियम वाले भी उसको पढ़ सके, ठीक है।
यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? जो लोग बी ऑप्शन बी ऑप्शन कह रहे हैं उनका करेक्ट आंसर होगा थैलोफाइटा जो है इसका करेक्ट आंसर होगा। देखिए शैवाल मतलब होता है एल्गी, और एल्गी के अध्ययन को हम लोग कहते हैं फेकोलॉजी, ठीक है। और एल्गी तीन प्रकार के होते हैं, हरे एल्गी होते हैं, लाल एल्गी होते हैं और भूरे एल्गी होते हैं। जो हरे होते हैं उनको हम क्लोरोफाइसी कहते हैं, जो लाल होते हैं हम उनको रोडोफाइसी कहते हैं, और जो ब्राउन होते हैं हम उसको फेओफाइसी कहते हैं, ठीक है। और ये क्वेश्चन आपके लिए होमवर्क रहेगा, सभी लोग होमवर्क बताइएगा, कमेंट बॉक्स में आंसर करिएगा इसका होमवर्क का। ओ हो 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 दोस्तों यहाँ पे समय होता है समाप्त, जहां पर आज हम लोगों ने वो सारे सवाल किए हैं जो कि आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण है। उम्मीद करता हूं ये सेशन आपको अच्छा लगा होगा और यहाँ से बहुत कुछ सीखने को आपको मिला होगा, ठीक है। और देखिए दोस्तों डेली क्लासेस होती हैं तो आप मेरे साथ डेली जुड़ सकते हो, Monday to Friday testbook railway पे सवा सात बजे। कितने बजे? सवा सात बजे क्लास होती है, आठ बजे तक होती है, ठीक है। ये डेली होती है मंडे टू फ्राइडे, सोमवार से शुक्रवार। तो यहाँ पर जुड़ना मत भूलिएगा, जहां पर हम लोग ताबड़तोड़ सवाल करते हैं, ठीक है। और आप लोग दोस्तों testbook railway टेलीग्राम पे नहीं जुड़े तो testbook railway टेलीग्राम पे जुड़ जाइए, ठीक है। कैसे जुड़ेंगे वो मैं आपको बता देता हूं। आप दोस्तों इस क्यूआर को स्कैन करके जुड़ सकते हो, या अभी जो लाइव क्लास चल रही है ना आपकी, उसी लाइव क्लास में भी आपको जो है दोस्तों डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है, वहां से जुड़ सकते। फायदा क्या है यहाँ पे जुड़ने का, तो आपको देखो सारे क्लासेस की लिंक मिल जाती है, पीडीएफ यहाँ पे मिल जाती है, प्रैक्टिस क्वेश्चन आपको मिल जाते हैं, सब्जेक्टिव क्वेश्चन कोई इन्फॉर्मेशन होती है तो वो आपको यहाँ पर मिल जाती है, ठीक है, ये ध्यान रखेगा। हिस्ट्री जियो ए, क्या पूछ रहे हैं सौविक जी, क्या पूछना चाह रहे हैं सौविक जी? हिस्ट्री जियो आप पढ़ाते हैं सर? यस बिल्कुल। आ, यहाँ पे सौविक जी हिस्ट्री पॉलिटी मतलब जीके जीएस और करंट अफेयर मैं आपको पढ़ा रहा हूँगा, ठीक है। मेन फोकस मेरा दोस्तों जीके और करंट अफेयर पे होगा। साइंस के लिए जो है दोस्तों यहाँ पे अमन सर और ललित सर होंगे आपके साथ, ठीक है। अच्छा, कैसे आप लोग दोस्तों यहाँ पे जुड़ोगे, तो देखिए हम लोग चलते हैं testbook railway चैनल पे, ठीक है। testbook railway चैनल पे जाओगे तो यहाँ पे देखोगे जो लाइव क्लास चल रही है ना, इसी पे जाना है। स्क्रॉल डाउन करो। सबसे पहले तो दोस्तों जिन्होंने लाइक और शेयर नहीं किया फटाफट से लाइक और शेयर कर देंगे। यहाँ पे देखिए आपको डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा, join our new Testbook railway channel, तो इसको दोस्तों सब्सक्राइब कर लीजिए इस चैनल को। या अब फिर यहाँ पे देखिए टेलीग्राम दिया गया, टेलीग्राम को ज्वाइन कर लीजिए, जिससे सारे आपको अपडेट वहां पर मिलेंगे टेलीग्राम पे, ठीक है। और जो लोग पूछ रहे थे कोर्स के लिए, तो कोर्स के लिए देखिए SSC SuperCoaching की लिंक है, यहाँ पर आप दोस्तों कोर्सेज में जुड़ सकते हो। जैसे कि दोस्तों ये ओपन होगा, आप यहाँ पे अपना गोल सिलेक्ट कर लीजिए। आपका गोल क्या है? रेलवे है, तो हम रेलवे को टारगेट कर रहे हैं, तो हमारा गोल रेलवे हो गया। रेलवे में आप किसको टारगेट कर रहे हो? एएलपी को कर रहे हो, आरपीएफ कांस्टेबल को कर रहे हो, डीएफसीसीआईएल, एनटीपीसी ग्रुप डी या ऑल रेलवे। तो मान लीजिए एएलपी को अपन ने टारगेट किया, ठीक है, तो हम एएलपी में जाएंगे, सीबीटी वन, सीबीटी टू और सीबीएटी, हमें तीनों पढ़ना है, ठीक है। तो हम यहाँ पे जाके देख लेंगे सुपर टीचर कौन कौन है, कौन कौन पढ़ा रहे हैं, उनकी डेमो क्लासेस। डेमो क्लासेस मतलब दोस्तों फ्री ऑफ कॉस्ट है, आप किसी भी क्लास ओपन करिए और वहां पे आप पढ़ सकते हो। फॉर एग्जांपल आप जैसे मान लीजिए मेरी ही क्लास पे गए, वहां पे आपको फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाएगा, आप उस पर चले जाइए, आप वहां पे क्लिक करोगे आपको दोस्तों दिख जाएगा, ठीक है, कि भाई किस प्रकार से क्लासेस में आपको पढ़ाया जा रहा है, वो सारा कुछ आपको यहाँ पर मिल जाएगा, ठीक है। तो आप यहाँ से डेमो क्लासेस देख सकते हो और डेमो क्लासेस देखने के बाद आप यहाँ पे देख लीजिए कौन कौन सी टेस्ट सीरीज आपको मिल रही है लगाने को, ठीक है। यहाँ पे टेस्ट सीरीज कौन सी मिल रही है और पीडीएफ आपको कौन से मिलने वाले हैं वो चेक कर लीजिए। प्राइसिंग आप चेक करोगे, यहाँ पे देखोगे चौदह सौ अट्ठाईस का छह महीने का कोर्स मिल जाएगा और जो है तेरह सौ बानवे में बारह महीने का। लेकिन इसमें आप कूपन कोड अप्लाई करोगे Gaurav M, G A U R A V M apply कर दोगे, नौ सौ अट्ठाईस का छह महीने का हो जाएगा और तेरह सौ बानवे में जो है बारह महीने का ये हो जाएगा और आपको यहाँ पे डिस्काउंट मिल जाएगा, ठीक है। चलिए तो अभी दोस्तों आप लोग जुड़ जाइए testbook railway चैनल पर, वहां पर आपको सारी पीडीएफ मिल जाएंगी, ठीक है। तो मिलते हैं दोस्तों अगले सेशन में और इस सेशन को करते हैं समाप्त। सेशन अच्छा लगा है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइएगा। लाइक शेयर सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से कर लीजिए और बेल आइकन बटन को दबा लीजिए, जिससे सारे नोटिफिकेशन आपको अप टू डेट मिले और कोई भी क्लास आपकी छूटे ना। तो जुड़ने के लिए सभी लोगों का धन्यवाद। मिलते हैं अगले सेशन में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद, जय भारत।